मुझा नमस्कार आप देख रहे हैं वक्त इंडिया और इस समय की बड़ी खबर जो आ रही है जैसे हम पिछले दो दिनों से लगतार आपको बता रहे हैं कि जमु कश्मीर में खराब मोसम के चलते नदी नाले इस समय उफान पर हैं चेनाव दरिया से लेकर और तवी नदी तक जो है वो खत्रे की निशान के आसपास बह रही है वहीं कठुआ का जो राजबाग का इलाका पड़ता है वहां उज नदी जो है वो इस समय अपने प्रचंड प्रकौप के उपर है और इस उज दरिया के अंदर छे से साथ लोग जो हैं इस समय फसे हुए हैं और उनको निकालने के लिए इस समय एक ओपरेशन इंडियन एर फोर्स की तरफ से चलाया जा रहा है हम सीधे आपको जोड़ना चाहते हैं उज दरिया के उस जगा उस इलाके से जहां पर ये ओपरेशन चल रहा है तस्वीरे आप इस समय अगर आप देखेंगे तो ये उज दरिया की तस्वीरे हैं जहां पर प्रशाशन जो है वो इस तरह की कोशिश कर रहा था कि वहां से लोगों को जो है जो फसे हुए लोग है उनको रिस्क्यू कराया जा सके लेकिन पानी का बहाव जो है उतना तेज है कि जो सिविल डिफेंस कमेटी या SDRF की जो टीम्स की बोट होती है वो उस पानी के तेज बहाव को जेल नहीं पा रही है उसमें टिक नहीं पा रही है ऐसे में एक माईू दूतों को बुलाया जाए और इंडियन एयर फोर्स का MI-17 हेलिकॉप्टर जो है इस समय कठ हुआ के उज्ज दरिया में पहुंच चुका हुआ है प्रशाशन के आला अधिकारी जो है इस समय में वहां पर और लगातार हेलिकॉप्टर के माध्यम से उन मासूम लोगों की जान को बचाने की कोशिच की जा रही है यह तस्वीरे अगर आप देखेंगे तो तस्वीरों में हेलिकॉप्टर आपको दिखाई देगा कि हेलिकॉप्टर जो है वह ठीक सामने इस समय सरह से लगातार उफान जो है वह भर उफान जो है वह आ रहा है और काफी तेजगती का पानी जो है इस समय देखने को मिल रहा है और इसी बीच जो है मासूम जिंदिग्यों को बचाने के लिए फिलहाल यहां पर फिलहाल जो आगर आप देखेंगे मासूम जिंदिग्यों क माध्यम से किया जा रहा है और यह सीधी तस्वीरे आप इस समय उज्ज दरिया की देख रहे हैं जहां पर इस समय जो है प्रसाशन के साथ साथ वायू सैना का जो हेलिकॉप्टर है वो लगातार उस इलाके में मंडरा रहा है और फिलहाल रेकी कर रहा है उस इलाकी की इस से प कुछ एक जिंदगी को जो है वो बचाया गया इस समय उफंती हुई लहरें जो है आप अपने टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं और उनी लहरों के बीच में जो फसे हुए लोग हैं उन लोगों को बचाने की जद्दो जहद और कवायत प्रशाशन की तरफ से की जा रही है सुबे से ही इस बात की कोशिश की जा रही थी कि इन लोगों की जिंदगी को बचाया जा सके लेकिन पानी का बहाव इतना जादा तेज था पानी इतनी तेज गती से बह रहा था लहाजा किसी भी तरीके का मौका नहीं मिल पा रहा थे कि उन्हें निकाला जा सके और इस समय अगर आप देखेंगे तो टीवी स्क्रीन पर इस समय उज्ज दरिया का वो इलाका हम आपको दिखा रहे हैं जहां पर इस समय मासूम जिंदिगियां फसी हुई है हाला कि उस इलाके में अभी नेटवर्क नहीं है पूरी तरह से और जैसा जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जम जो एक जगा से दूसरी जगा पहुंचाने में दिक्कत आ रही है और ऐसे में अगर हम दिखाना चाहेंगे तो तस्वीरें अगर हम आपको दिखाएंगे तो यह आप देख सकते हैं कि किस तरह से पूरा ओप्रेशन जो है वो लांच किया गया है और लोग जो फसे हुए है उस मचधार के बीच में वहां पर हेलिकॉप्टर जो है इस समय पहुचा है हाला कि जो दूरी है वो काफी ज़्यादा है क्योंकि चोड़ाई बहुत ज़्यादा है उच दरिया की उस इलाके में और ठीक सामने पेड़ों के उपर अगर आप देखेंगे तो हेलिकॉप्टर जो है वो मंडराता हुआ दिखाई दे रहा है और वहां से लोगों को रिक्यू करने की rsक्यू करने की कवायत है जो कोशिश है वो प्रशाशन की तरफ प्रॉपर ना होने की वज़ा से सीधी तस्वीर हम तक पहुंचने में कुछ दिक्कत आ रही है लेकिन फिलहाल एक बहुत एहम उप्रेशन जो है वो इससे में चलाया जा रहा है और अगर आप देखेंगे तो हेलिकॉप्टर जो है वो लगातार उस इलाके में ये सीधी तस् कर जो है हेलिकॉप्टर उस इलाके का लगा कर आ चुका है लेकिन अभी उन लोगों तक नहीं पहुंच बनाई जा सकी है तो कोशिश जरूर है प्रसाशन की तरफ से कि उन लोगों को शकुशल जो है वो हेलिकॉप्टर के माध्यम से बाहर निकाला जाए सके और जिस तरह स लगातार सुबे से ही यह खबर आई थी करीबन चाशे से साथ लोग जो हैं उस इलाके में फसे हुए हैं और उसके बाद प्रसाशन उन्हें निकालने की कोशिश कर रहा था क्योंकि पानी का जलस्तर है वो लगातार निरंतरन बढ़ता जा रहा था ऐसे में प्रसाशन की ज जब इंडियन एर फोर्स को जो है अधिकारियों की तरफ से बताया गया है तो इंडियन एर फोर्स की जो टीम है वो इस समय जम्मू से कठ हुआ की तरफ जो है वो निकली है वहां पहुची है कुछ देर पहले ही जम्मू से वो निकली थी और इस समय उस ओपरेशन को सफल बनाने की कोशिश जो है वो की जा रही है और लगातार जो तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं उन तस्वीरों के माध्यम से आप देख सकते हैं कि किस तरह से जो हैलिकॉप्टर है वो प्रसाशन ये अधिकारी जो वहां पर मौजूद हैं उनकी देखरेक में उन सभी लोगो से बॉर्डर की तरफ यान की नीचे की तरफ जाते हैं तो वहां दो किलो मीटर तकरीबन नीचे जाने के बाद एक पुल पड़ता है उसी पुल के पास जो है ये छे से साथ जिंदिगियां जो है वो फसी पड़ी हुई है और लगातार वहां से कोशिश ये की जा रही है कि इन लोगों को बाहर निकाला जा सके लेकिन फिलहाल अगर आप देखेंगे तो अभी यहां पर स्तिती जो है पानी जिस तरह से बढ़ता जा रहा है उसको देखते हुए स्तिती काफी जादा बत से बत्तर होती जा रही है ऐसे में उन लोगों की जान पर बनाई थी जो लोगों को बाहर निकाला जा सके और तैयारी जो है वो सुबह से ही की जा रही थी हाना कि अभी पात बचकर दस मिनट के आसपास जो हेलिकॉप्टर है वह उज दरिया के उस इलाके के ऊपर पहुंचा है अभी फिलहाल वह रैकी कर रहा है उन लोगों की निशान देही कर र दोनों में रहता है इसलिए सावधानी बरती जा रही है क्योंकि हमने जम्मू में देखा जब सीड़ी के माध्यम से लोगों को लिफ्ट करानी की कोशिश की जा रही थी जब वो फसे हुए थे तबी नदी के बीच में तो सीड़ी तूट गई थी और एक आदमी जो है बहत पास पेड़ पौदे लगे होते हैं या फिर जो पानी है नदी के अंदर वो उफान भरकर ऊपर की तरफ आना शुरू हो जाता है ऐसे में दिक्कत दोनों तरफ से होती है और कहीं न कहीं कोशिश हमेशा यही रही है कि सुरक्षित इन लोगों को निकाला जाए इसलिए जो कि असपास में यह लोग जो हैं हेलिकॉप्टर लेकर एरफोर्स की टीम जो है वहां पर पहुंची है और उसके बाद आप कवायच शुरू की गई है उस इलाके के अंदर इनको बाहर निकालने को लेकर पूरे प्रसाशन की जो टीम है जो सीनिर ऑफिसर्स हैं इस समय मौके पर मौझूद हैं हालाकि प्रसाशन पिछले दो दिनों से लगातार इस बात को गुहार कर लगा रहा था कि कोई भी सक्ष जो है नदी नालों के किनारे ना जाए बीच में ना उत्रे क्यूंकि खत्रा बना हुआ है कभी भी पानी का जो जलस्तर है जो जलस्तर है नदी नाल बहाव बना हुआ है और कोशिश यही की जा रही है कि उन लोगों को सुरक्षित निकाला जाए लेकिन कवायत जो है वो थोड़ी सी लंबी जरूर हो सकती है इस पूरे operation के दोरान अगर आप देखेंगे तो senior officers जो है DSP साहब जो है संचित महाजन साहब है वहाँ पर मौझूद है और उनके साथ साथ में मीडिया का काफी जमावड़ा वहाँ पर देखने को मिलेगा आपको क्योंकि यह पूरा operation जो है यह आप अभी फिर एक बार आप देखेंगे कि हेलिकॉप्टर की तस्वीरे आपको सामने नजर आएंगी हेलिकॉप्टर एक बार फिर जो है आपकी स्क्रीम पर नजर आ रहा है और यह हेलिकॉप्टर गश्ट करता हुआ एक बार फिर वहाँ पहुँचा है और पायुदूत एक बार फिर कहीं न कहीं एक एक रक्षक बनकर जो है वो पहुँचे हैं इस समय कट हुआ के उच दरिया में कल वहां पर कुछ लोग राजबाग के इलाके में फसे थे लेकिन उन लोगों को पुलीस के माध्यम से जो है सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया थ और फिलहाल अगर आप देखेंगे तो हेलिकॉप्टर जो है वो आगे की तरफ लैंड हुआ है इसलिए आप देखेंगे वहां पर जितने भी लोग दूसरी साइट पर मौझूद थे वो अब आगे की तरफ जाने को इच्छुक हैं हेलिकॉप्टर किस तरह से इनको रेस्क मतभी हुई है उनको बचाने को लेकर और आप देखेंगे की यहां पर हमारी हमारी हमारे जिस Basham से हम इस सारी तस्वीरे जो हैं देख रहें हैं वहाँ पर तस्वीरे की कोशिश कर रहे हैं लेकिन फिलाल आप देखेंगे हेलिकॉप्टर जो हैं काफी जादा डॉन आ चु कोशिश हमारी है कुछ network की problem की वज़ा से तस्वीरे कुछ रुक रही है रुक रुक कर तस्वीरे हमारे पास आ रही है लेकिन जो जो कोशिश है हमारी कि हम इस पूरे operation को वायूदितों ने किस तरह से अंजाम दिया है वो तस्वीरे हम आपको live दिखा सके और उसी spot से जो है आप यह तस्वीरे देख रहे हैं कि काफी ज्यादा डाउन आया हुआ है और वहां से लोगों को बचाने की कोशिश जो है वो की जा रही है किस तरह की कोशिश की जा रही है यह तस्वीरों में आप देख सकते हैं हेलिकॉप्टर में एक-एक करकर जो है वो लोग जो है एक बर फिर कोशिश करेंगे इनसे वो सीधी लाइव तस्वीरे देखने को लेकर हम एक बर फिर call हम कर रहे हैं उनीं लोगों को जिनके माद्यम से हम यह लाइव तस्वीरे देख रहे थे लेगिन फिलाल आप देखेंगे कि काफी ज्यादा इस समय वहाँ पर हालाद जो है वो चिंता जनक बने हुए थे और हम कोशिश करेंगे कि एक बार फिर हम आपको लाइव तस्वीरें सकें और यह आप देखेंगे कि दुबारा से हमारे साथ लाइव जो है वो जुड़ चुके हैं और कोशिश हमारी यहीं है कि हम एक बार फिर जो है उस उन कोशिश करेंगे सर अगर आप मुझे सुन पारेंगे तो क्या अभी कुछ क्या कुछ चल पा रहा है कुछ बता पाएंगे आप वहाँ पर सब्सक्राइब करने की कोशिश कर रहे हैं मैं एक बार दिखाने की आपको कोशिश करेंगे लेकिन फिलहाल अगर आप देखेंगे तो यहां पर ओप्रेशन जो है उसे कर लिया गया है सभी लोगों को हेलिकॉप्टर में बिठा कर वह वापिस ले जाया गया है उस जगहां पर जहां पर उनको सुरक्षिश जो है उतारा जासे के लेकिन फिलहाल अगर आप देखेंगे कि यह पूरा ओप्रेशन जो है एर फोर्स के माध्यम से किया गया है और एर फोर्स जो है वो लगातार इस पूरे इलाके के अंदर जो है कल भी जिस तरह से एर फोर्स ने जो है वो जो नुशेरा के इलाका पड़ता है वहां पर जो है उन्होंने काफी ज़्यादा कोशिश की और वहां पर एक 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 व्यक्ति को जो है उन्होंने वहां से निकाला है और इस तरह के ऑपरेशन हमने लगातार जो है वो देखे हैं कि किस तरह से जो जब ज कोशिच कर रहे हैं डीसपी साफ से महां पर बात करने को लेकर कोशिच करेंगे घ्रीस अब से हमारी बात हो सके लेकिन फिलहाल अगर हम आप तस्वीरों में देखना चाहें देखेंगे तो आप डीसपी साम इसो में हमारे साथ बने हुए है सुचित जी अगर मैं आप से जानना चाहूंगा कि क्या कुछ हालात हैं क्या उन लोगों को अभी फिलाल निकाल लिया गया है कि सुचित जी आपको मेरी आवाज मिल रही है कि हालो हाँ सर आपको मेरी अलो है कि सुचित जी यहां पर नेटवर्क की प्रॉब्लम मैं खाली इतना जानना चाता हूं क्या ओप्रेशन पूरा हो गया सभी लोगों को निकाल लिया गया है सब्सक्राइब निकाल लिए गया है सब्सक्राइब लोगों को निकाला गया है क्या कुछ थोड़ी डीटेल आप जानकारी दे पाएंगे लेकिन नेटवर्क प्रॉब्लम होने की वज़ा से इस समय प्रॉब्लम आ रही है मैं फोन काल से एक बारी उनको जोड़ कर और कोशिश करूंगा कि उनसे मैं बात कर पाऊं कि क्या कुछ हालात इस समय वहां पर बने हुए हैं और कितना टाइम लगा इस पूरे ओपरेशन क को अंजाम देने में कभी यह लोग फसे थे तो इन जानकारी हांसिल करने के लिए हम कोशिश कर रहे हैं DSP साब से बात करने को लेकर कोशिश हमारी यही रहीगी कि हम एक एक डिटेल जो है वो आपके साथ साधा कर सके लेकिन फिलहाल वहां पर नेटवर्क की जिस तरह से प कालात बने हुए हैं वहां पर काफी ज्यादा लोग जो है करीवें छे से साथ लोग जो फसे हुए थे उन लोगों को अब सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया है सुची जी आप इसमें वक्त इंडिया पर लाइव हैं सर मैं आप से जानना चाहता हूं यह ओपरेशन लोग आपना अमी 17 के माद्यम से इन साथ लोगों को बचाया है स्क्यू किया है सब इससे पहले भी पुलीस की तरफ से कोशिश की घी हुए इंको निकालने को लेकर लेकर जी जी इन गोगर कोशिश की कि मुझे पानी का बहाब बढ़ा जादा था उस उसकारन यह तो नहीं जाने लगाता बढ़ बाश भी यह तो सर्य लास्ट कोर्शन यह पोचूंगा कि मैं 17 कितने मज यह पोचा तो कितना समय लगा उसको इस पुरे रिसकी अपरेशन को लगे यह तो निचे उतारा गया था यह से इन लोगों को उपर खीचा गया है ने अब चॉपर को नीचे उतार पर फिर इनको बढ़ाया गया है शुक्रिया आपका बहुत बहुत शुक्रिया वक्त इंडिया से बातचीत करने के लिए तो आप देख सकते हैं डीस पी यह राजबाग के थे जिन्होंने साफतोर पर कहा जो सुबह से ही उस पूरे स्तिती पर नजर बनाए हुए थे और ल महज 10 मिनट के अंदर जो देव दूत हैं जो वायू दूत हैं उन्होंने अपने काम को अंजाम दिया लोगों की जिन्दगी बचाई और फिर वापिस अपने एरफोस स्टेशन की तरफ रुख कर लिया बाकी के अनखबरों के लिए आप जुड़े रहें वक्त इंडिया के साथ नमस्कार झाल